हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पिछले एक वीक के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन। यानी फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 मई से लेकर के 30 मई तक के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि किस राज्य ने सबको मिलेगा रोजगार योजना का उद्घाटन किया। Right answer will be option C, Madhya Pradesh. ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सबको मिलेगा रोजगार की जो योजना, योजना का उद्घाटन किया गया वो मध्य प्रदेश के सरकार के द्वारा किया गया। अब बात करते हैं ये कि फ्रेंड्स इसके तहत होगा क्या, तो प्रवासी मजदूरों को मनरेगा जॉब कार्ड जारी किया जाएगा इसके अंतर्गत। और साथ ही साथ इसका उद्देश्य ये है कि अपने गांव और ग्राम पंचायत क्षेत्र में ही रोजगार के अवसर प्रदान कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक तो बात क्लियर हो गई। अगर हम बात करें मध्य प्रदेश से रिलेटेड और भी कुछ पॉइंट जो कि हाल ही में चर्चा में रहा था, जो हम लोगों ने पिछले वीक में डिस्कस किया है। जैसे फ्रेंड्स, चरण पादुका पहल स्टार्ट करी गई है। अब ये इसमें है क्या चरण पादुका पहल में, तो अपने राज्य से होकर के गुजरने वाले जितने भी प्रवासी मजदूर हैं उनको जूता चप्पल मुहैया कराने हेतु, यानी फ्रेंड्स जिनके पास जूता चप्पल नहीं है उनको मुहैया कराने के लिए चरण पादुका पहल स्टार्ट करी गई थी मध्य प्रदेश के सरकार के द्वारा। ठीक है, और हाल ही में एक और चूंकि चीज़ फेमस हुई थी, जैसे फ्रेंड्स संपर्क में आए बिना संदिग्ध रोगियों के जांच हेतु एक संजीवनी नामक वाहन को विकसित किया गया था एमपी के सरकार के द्वारा। मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना भी स्टार्ट करी गई है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये बन जाता है कि मध्यान्ह भोजन राशन कार्ड प्रदान करने वाला ये भारत का पहला राज्य बन गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड इतने सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रखने हैं। ठीक है, अब बात करते हैं मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ और भी पॉइंट्स। जैसे फ्रेंड्स यहाँ के राज्यपाल कौन है, लालजी टंडन। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के सीएम हो गए और लोकसभा में सीटों की संख्या 29 दी गई है और राज्यसभा में 11 सीटें प्रदान की गई है। इन सारे पॉइंट्स को आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। बात करते हैं फ्रेंड्स सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कौन सी महिला एथलीट दुनिया में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट बन गई है। Right answer will be option A, यानी कि नाओमी ओसाका। ठीक है friends, Naomi Osaka right answer हो जाएगा। नाओमी ओसाका जो कि एक टेनिस प्लेयर है और ये जापान से बिलोंग करती है। इन्होंने सेरेना विलियम्स को पछाड़ते हुए फ्रेंड्स दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली एथलीट महिला बन गई है। ठीक है फ्रेंड्स, सेरेना विलियम्स की बात करें तो वो कहाँ की हैं, तो सेरेना विलियम्स जो है ये अमेरिका की हैं और ये भी एक टेनिस प्लेयर है। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखेंगे। बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि विश्व कछुआ दिवस यानी कि फ्रेंड्स वर्ल्ड टर्टल जो डे होता है वो किस दिन मनाया जाता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी फ्रेंड्स 23 मई को प्रत्येक वर्ष ये मनाया जाता है। ठीक है, पहली बार जो मनाया गया था ये 2000 ईस्वी में मनाया गया था और इसका मकसद ये होता है कि लोगों का ध्यान कछुआ की तरफ आकर्षित करने के लिए, उन्हें बचाने के लिए, मानवीय प्रयासों को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यहाँ पे 21 मई जो देख रहे हैं, 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 16 मई को हम लोगों ने प्रकाश दिवस के रूप में मनाया और साथ ही साथ 16 मई को सिक्किम दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इन सारे पॉइंट्स को याद रखेंगे। और एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, 25 मई, तो 25 मई को हम लोग क्या मनाते हैं, 25 मई को विश्व थायराइड दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है।
क्वेश्चन ये कह रहा है कि फ्रेंड्स किस राज्य ने रीस्टार्ट नाम से एक नया कार्यक्रम शुरू किया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? Right answer will be option D Andhra Pradesh. ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा आंध्र प्रदेश ने एक नया कार्यक्रम स्टार्ट किया जिसका नाम क्या रखा गया? रीस्टार्ट। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके अंतर्गत होगा क्या। सरकार ने राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के कारण प्रभावित जो राज्य हैं उनमें ये राज्य के जितने भी friends micro small and medium enterprises हैं उनको सहारा देने के लिए ये स्टार्ट किया गया रीस्टार्ट। ठीक है, ध्यान रखेंगे। यहाँ पर हम लोगों ने बात किया फ्रेंड्स एम एस एम ई, यानी फ्रेंड्स इसका फुल फॉर्म मैंने आपको जस्ट बताया, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस, जिसकी स्थापना फ्रेंड्स 2007 में की गई थी। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ठीक है, 2007 में इसकी स्थापना की गई थी। हिंदी में इसको क्या कहते हैं? सूक्ष्म लघु और मध्यम उपक्रम। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं आंध्र प्रदेश से रिलेटेड। जैसे फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद होती है, इसका गठन हुआ था 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को। भाषाई, भाषाई आधार पर राज्य बनने वाला ये पहला राज्य था, ये आप सभी को पता होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ के राज्यपाल कौन है, तो विश्वभूषण हरिचंदन, और यहाँ के जो सीएम है Jagan Mohan Reddy. Most important point बन जाता है। लोकसभा में सीटों की संख्या 25 दी गई है और राज्यसभा में सीटों की संख्या 11 दी गई है। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि विश्व बैंक ने किस भारतीय अर्थशास्त्री को दक्षिण एशिया के जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन के महत्वपूर्ण पद पर नियुक्त किया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी फ्रेंड्स आभास झा को। ठीक है, ध्यान रखेंगे। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स आभास जो झा है इनको जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन की जिम्मेदारी सौंपी गई है। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं थोड़ी सी जानकारी विश्व बैंक से रिलेटेड। जैसे फ्रेंड्स विश्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? 1945 में, ये आप सभी को पता होगा। हेडक्वार्टर कहाँ पे? हेडक्वार्टर पड़ता है वाशिंगटन डीसी में। ठीक है फ्रेंड्स, वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है जो कि यूएसए में पड़ता है। ये सभी चीज़ आपको पता होगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बन जाता है फ्रेंड्स, इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष है डेविड मालपास जो कि यूएसए से हैं और ये विश्व बैंक के 13वें अध्यक्ष हैं। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पूछा जा सकता है कि कौन से अध्यक्ष हैं, तो 13वें नंबर के अध्यक्ष हैं, ये चीज़ आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में देखिए क्या कह रहा है, किस राज्य ने विलुप्त होने से ब-, पौधों को बचाने के लिए अपने संरक्षण के प्रयासों को उजागर करते हुए एक पहली और अनूठी रिपोर्ट जारी की है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी फ्रेंड्स उत्तराखंड ने ये लॉन्च किया। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आपको बता दूं इसका उद्देश्य ये है कि जो प्रजाति है उन, यानी कि फ्रेंड्स करीब करीब 1100 दुर्लभ पौधों को विलुप्त होने से बचाने के लिए ये रिपोर्ट जारी किया गया और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट भी हो जाता है। यानी फ्रेंड्स कह सकते हैं कि प्रजातियों में संरक्षण के लिए ये जर्म प्लाज्म जो कि ये संरक्षण स्टार्ट किया गया। ठीक है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग थोड़ी सी जानकारी बात कर लेते हैं उत्तराखंड से रिलेटेड। जैसे फ्रेंड्स उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। आप सभी को पता है इसका गठन कब हुआ था? इसका गठन हुआ था 9 नवंबर 2000 ईस्वी को, जो कि पेपर में अक्सर आपसे पूछा जाता है।
2000 ईस्वी में, ठीक है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ के राज्यपाल कौन है। यहाँ के राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। लोकसभा में 5 सीटें दी गई हैं, राज्यसभा में 3 सीटें दी गई हैं, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है फ्रेंड्स, बुंडेसलीगा जो कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बाद आयोजित होने वाला दुनिया का पहला खेल आयोजन बन गया, यह किस देश में आयोजन किया जा रहा है? यह हाल ही में इसका आयोजन किया फ्रेंड्स बुंडेसलीगा जो एक प्रकार का ये क्या होता है, ये जर्मनी में आयोजन किया था और जर्मनी का एक प्रोफेशनल फुटबॉल जो कि लीग है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। मैं आपको बता दूं ये जर्मनी में काफ़ी लोकप्रिय प्रोफेशनल फुटबॉल लीग है फ्रेंड्स, जिसकी ये पहला ऐसा खेल बना जो कि लॉकडाउन 19 यानी कि सॉरी कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बाद आयोजित होने वाला दुनिया का पहला ऐसा खेल बन गया। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है, याद रखेंगे। बात करते हैं यहाँ पे जर्मनी के बारे में, तो देखिए फ्रेंड्स जर्मनी की राजधानी क्या होती है? बर्लिन। और यहाँ के चांसलर कौन है? एंजेला मार्केल, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हाल ही में चर्चा में भी थी, ठीक है फ्रेंड्स। इन सारे पॉइंट्स को आप याद रखेंगे, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। अगर आपको वीडियो फ्रेंड्स थोड़ी सी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक करें। और हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, लाइक के हमें कोई पैसे नहीं मिलते। आप लोग सोचते हो कि यार लाइक करने से पैसे उनको ज़्यादा मिलेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। लाइक करने से पैसे नहीं मिलते हैं, बस मोटिवेट मिलता है कि हाँ आप लोग वीडियो को पसंद कर रहे हो तो इस तरह के वीडियो आपको और प्रोवाइड कराई जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा किया करें ताकि जो वीडियो की रीच हो वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचे। तो आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है फ्रेंड्स कि रायल सीमा लिफ्ट सिंचाई योजना जो हाल ही में खबरों में देखी गई है को किस राज्य में लागू करने का प्रस्ताव था। देखिए फ्रेंड्स, रायल सीमा जो लिफ्ट सिंचाई परियोजना, इसको हाल ही में ये चर्चा में रहा था और इसको हाल ही में ये फ्रेंड्स लागू करने का प्रस्ताव जो रखा गया वो आंध्र प्रदेश में रखा गया। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। एनजीटी यानी फ्रेंड्स नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने हाल ही में आंध्र प्रदेश में प्रस्तावित रायल सीमा लिफ्ट जो इरिगेशन स्कीम है यानी कि सिंचाई जो परियोजना उसको रोकने के लिए आदेश जारी कर दिया। क्लियर फ्रेंड्स, ये चीज़ हाल ही में यहाँ पे चर्चा में था, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन ये आपसे पूछा जा सकता है कि रायल सीमा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध किस राज्य से है, तो याद रखेंगे आंध्र प्रदेश से इसका संबंध हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे हम लोग आंध्र प्रदेश से तो ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है, चलो आंध्र प्रदेश को छोड़ते हैं। और यहाँ पे मैंने एक वर्ड लिया था एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। इसके बारे में आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसकी जो गठन हुआ था 2010 में इसका गठन किया गया था। इसका हिंदी में फुल कहते हैं राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण और इंग्लिश में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जिसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है तो आदर्श कुमार गोयल। ये चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। भारत दुनिया में पीपीई का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक बन गया। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पीपीई का फुल फॉर्म क्या है। काफी अच्छा प्रश्न बन सकता है फ्रेंड्स। देखिए पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, यानी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए क्या कह रहा है। असली कपूर का हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से जुड़े थे? देखिए फ्रेंड्स, असली जो कपूर हैं ये एक काफ़ी अच्छे लॉन टेनिस प्लेयर हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ध्यान रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, 8 बार के ग्रैंड स्लैम टेनिस चैंपियनशिप ये रह चुके हैं, जिनकी हाल ही में यानी कि 83 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये पूछा जा सकता है कि ये किस देश से बिलोंग करते हैं, तो याद रखिएगा ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। एक चीज मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स कि 2007 में एशले कपूर को वर्ष 2007 में टेनिस में उनके अमूल्य योगदान के लिए ऑस्ट्रेलियाई के सर्वोच्च सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, किस राज्य ने सिडबी के साथ साझेदारी की है और प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने के लिए एक स्टार्टअप फंड लॉन्च किया? तो स्टार्टअप फंड लॉन्च किया गया उत्तर प्रदेश के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में मुख्य जो यहाँ के भारतीय लघु और विकास बैंक है, जिसको हम लोग सिडबी के बारे में यहाँ पे बात कर रहे थे, सिडबी के साथ एक समझौता हुआ है और इसके अंतर्गत फ्रेंड्स क्या करेगा, उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड की शुरुआत करेगा। ठीक है, यहाँ पे बात करते हैं सिडबी यानी friends S I D B I. SIDBI का फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि सिडबी से रिलेटेड का क्वेश्चन अक्सर आपको पेपर में देखने को मिलता रहता है। तो मैं आपको बता दूं friend, small industry development bank of India होता है, जिसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 को की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम लोग बात कर ही रहे थे जो कि, अ, उत्तर प्रदेश से संबंधित, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो रोजगार यहाँ पे दिया जाएगा प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने के लिए, तो ये प्रवासी जो श्रमिक होंगे उनके कौशल के आधार पर रोजगार प्रदान किया जाएगा और संबंधित जो राज्य के युवाएं हैं उनको स्टार्टअप बनाने के लिए फ्रेंड्स प्रोत्साहित किया जाएगा। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। अब मैं एक, एक पॉइंट और बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में उत्तर प्रदेश से एक चीज़ और भी चर्चा में था, जैसे कि सरकार ने स्वास्थ्य उपचार के लिए सहायता प्रदान करने के लिए आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया था। तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा। तो इन क्वेश्चन से इतने सारी जानकारी आपको मिल जाती है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन सा राज्य हाल ही में खेल क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए खेलों को उद्योग का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य बन गया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? Right answer will be option number D, यानी फ्रेंड्स मिजोरम। ठीक है फ्रेंड्स, मिजोरम जो कि ऐसा पहला ऐसा राज्य बन गया जो कि खेल क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए खेलों को उद्योग का दर्जा दे दिया। इस चीज़ को याद रखेंगे। अब हम आप, अब यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं उत-, जो कि मिजोरम से संबंधित कुछ पॉइंट्स, जैसे कि यहाँ की राजधानी क्या होती है, आइजोल। ठीक है फ्रेंड्स, इसका गठन कब हुआ था, 20 फरवरी 1987। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, 20 फरवरी 1987 में इसका गठन किया गया था। यहाँ के राज्यपाल कौन है, तो पी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल है। और यहाँ के सीएम कौन है, तो जोरामथंगा सीएम है। लोकसभा में एक सीटें दी गई है, राज्यसभा में भी एक सीटें दी गई है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है, हाल ही में किस देश ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया? तो मानव रहित फ्रेंड्स हेलीकॉप्टर जो कि, अ, कह सकते हैं ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया, तो वो कौन सा जो कि देश है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चाइना ने। ठीक है फ्रेंड्स, और इस ड्रोन का नाम क्या रखा गया, A R five hundred C. ध्यान रखिएगा A R फाइव हंड्रेड सी। ठीक है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है, याद रखेंगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स ये किसके द्वारा विकसित किया गया, तो ए वी आई सी। अब ए वी आई सी का मतलब क्या है, अब मैं आपको ये बताता हूँ। ए वी आई सी का मतलब friends aviation industry corporation of China ने इसको विकसित किया। ठीक है फ्रेंड्स, इस मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का उपयोग जो होगा भारत और तिब्बत के सीमा पर किया जाएगा चीन के द्वारा, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट में क्या कहता है कि भारतीय सेना में अफसर और महिला शांति दूत उत्तराखंड की किस मेजर को संयुक्त राष्ट्र यानी फ्रेंड्स यूएन सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित किया गया। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी फ्रेंड्स सुमन गवनी। ठीक है, याद रखेंगे। यह पहली बार है कि जब किसी भारतीय शांति रक्षक को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया, इस पॉइंट को याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है, किस राज्य ने श्रम सिद्धि योजना की शुरुआत करी है। तो हाल ही में श्रम सिद्धि योजना की स्टार्ट की गई है किस राज्य के द्वारा, तो एमपी के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। योजना के तहत सरकार ग्रामीण क्षेत्रों के सभी व्यक्तियों को काम प्रदान करेगी, ये पॉइंट याद रखेंगे। मध्य प्रदेश रिलेटेड हम लोगों ने ऊपर में कई चीजें डिस्कस किया था, तो उम्मीद करते हैं कि आप सारे पॉइंट्स को याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, फेसबुक ने हाल ही में कौन सा एक नया वीडियो कॉलिंग ऐप लॉन्च किया। तो देखिए फ्रेंड्स हाल ही में फेसबुक ने एक नया वीडियो कॉलिंग ऐप लॉन्च किया जिसका नाम रखा गया कैचअप। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इससे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये बन सकता है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि ये जो कैचअप ये एप्लीकेशन है इसमें बिना फेसबुक अकाउंट के भी ये काम करेगा और साथ ही साथ इसमें आठ यूजर्स एक साथ वीडियो कॉलिंग कर पाएंगे। ठीक है, और फेसबुक से रिलेटेड हम लोगों ने पिछले वीक में क्वेश्चंस को डिस्कस किया था और वो क्वेश्चंस क्या था फ्रेंड्स कि हाल ही में छोटे उद्यमों की मदद करने के लिए फेसबुक द्वारा एक ई कॉमर्स उद्यम का लॉन्च किया गया, उसका नाम क्या रखा गया, तो शॉप्स उसका नाम रखा गया। ठीक है फ्रेंड्स, शॉप्स, आप इस चीज़ को याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि भारत के ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम में सुधार की सिफारिश करने के लिए गठित उच्च स्तरीय पैनल के प्रमुख कौन है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि राजेश भूषण। ठीक है फ्रेंड्स, समिति का गठन केंद्र सरकार ने किया और जिसमें फ्रेंड्स ग्यारह सदस्य शामिल होंगे। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे क्यों किया गया, तो ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम में सुधार की सिफारिश करने के लिए ये गठन किया गया, तो याद रखेंगे राजेश भूषण। देखिए अगला प्रश्न में क्या करें कि कागड़ा चाय किस राज्य में उत्पादित की जाती है, और ये हाल ही में चर्चा में भी था। कागड़ा चाय जो है फ्रेंड्स किस राज्य में उत्पादित की जाती है, तो right answer will be option A मध्य सॉरी हिमाचल प्रदेश। ठीक है फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में इसका जो कि उत्पादन किया जाता है। और फ्रेंड्स ये चर्चा 2005 में इसलिए भी हुआ करता था क्योंकि 2005 में इसको जीआई टैग भी दिया गया था। ठीक है, और अगर बात करें कि 2020 में ये क्यों चर्चा में और मैंने ये क्वेश्चन आपके साथ क्यों शेयर किया, तो आपको बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के अवसर पर जो कि 21 मई को मनाया गया था, उस दिन फ्रेंड्स इसके बारे में यानी कि इस चाय के बारे में लोगों पर चर्चा भी की गई थी। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखेंगे।
अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं फ्रेंड्स कि ये हाल ही में चर्चा में भी क्यों था। तो एक चीज़ आपको याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस यानी कि 21 मई के अवसर पर इस चाय के बारे में, इसके लाभों के बारे में लोगों के साथ चर्चा किया गया था, इसलिए ये फेमस था। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने कामगारों को रोजगार देने में मदद करने के लिए प्रवासी आयोग यानी कि माइग्रेशन कमीशन बनाने का फैसला किया? Right answer will be option A Uttar Pradesh. ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। यह जो आयोग होगा यानी कि ये जो माइग्रेशन कमीशन होगा, यह बीमा, सामाजिक सुरक्षा, दोबारा रोजगार में सहायता देने के लिए और रोजगारी भत्ते का प्रावधान जैसे जितने भी मुद्दे हैं उस पर भी विचार करेगा। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। अगला प्रश्न ये बनता है कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष बनाए गए और ये कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी friends Govinda Rajulu Chintala. Option number जो कि सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं कि ये किसका स्थान ग्रहण करेंगे, तो ये स्थान ग्रहण करेंगे डॉक्टर हर्ष कुमार भानवाल का। ठीक है फ्रेंड्स, और इनकी जो अवधि होगी वो जुलाई 2020 तक ही अपने कार्य पर जो कि पद पर बने रहेंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं फ्रेंड्स कि ये वर्तमान में क्या, क्या थे गोविंदा जो राजूली चिंताला, ये वर्तमान में कौन थे? तो ये मुख्य प्रबंधन के रूप में, जो कि नाबार्ड के मुख्य प्रबंधन के रूप में, मुख्य महाप्रबंधन कह सकते हैं, उसके रूप में कार्यरत थे, सेवारत थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन, कब से मैंने क्वेश्चन नहीं पूछा था, आप मुझे नीचे कमेंट्स करके बताइएगा फ्रेंड्स कि नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी, यानी फ्रेंड्स नाबार्ड के बारे में जितनी भी चीज़ें आपको पता है तो आप नीचे मुझे कमेंट्स करके बताएंगे, और आप सभी लोग को बताना, ऐसा नहीं कि आप लोग नहीं बताएंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स मैं आपको एक बार फिर से बताता हूँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं है तो यार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें। ठीक है, आप इससे मोटिवेशन मिलता है कि आप लोग वीडियो को पसंद करते हैं। अगर नहीं करते तो कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हो, लेकिन बिना कुछ रिस्पॉन्स दिए ऐसे वीडियो को देखना थोड़ा अजीब लगता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए क्या कह रहा है, हाल ही में द इकाबॉग एक बच्चों की किताब खबरों में थी, इस किताब के लेखक कौन है? ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि द इकाबॉग एक पुस्तक लॉन्च की गई है और ये बच्चों के लिए किताब है, तो आपको बताना है कि इसके लेखक कौन है, और ये काफ़ी फेमस है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा, जेके रॉलिंग। जेके रॉलिंग का नाम तो आपको पता ही होगा क्यों फेमस है, क्योंकि हैरी पॉटर की जितनी भी सीरीज है फ्रेंड्स इन्होंने ये लिखी है। ठीक है, और ये एक ब्रिटिश लेखक है, तो ये पॉइंट याद रखेंगे, पूछा जा सकता है किस देश के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, हाल ही में चार धाम राजमार्ग विकास परियोजना के तहत चंबा सुरंग का उद्घाटन किया गया और ये किस राज्य में किया गया, ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? Right answer will be option number D, यानी फ्रेंड्स उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड की राजधानी क्या होती है? देहरादून, और इसका गठन मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पे बात करते हैं फ्रेंड्स कि ये किसके द्वारा किया गया, इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, तो केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मार्ग जो मंत्री हैं श्री नितिन गडकरी जी के द्वारा ये किया गया। ठीक है फ्रेंड्स, ये पॉइंट आप याद रखेंगे। इस चार धाम मार्ग जो विकास योजना, इसकी आधारशिला रखी गई थी 2016 में, 27 दिसंबर 2016 में ही हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये रखी गई थी। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे, 2016 में रखा गया था, लेकिन इसका उद्घाटन 2020 में हाल ही में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है देखिए, न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? बहुत ही अच्छा प्रश्न है फ्रेंड्स, न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो right answer will be option B, यानी फ्रेंड्स मार्कोस पारोडो त्रिजो। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये किस देश से संबंध रखते हैं? तो ये ब्राजील के हैं, तो ये चीज़ें आप, आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स, इनकी जो नियुक्ति हुई वो कब हुई? 27 मई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई है। और इस जो ये बैठक हुई इसमें हमारे देश की वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने भाग लिया था, तो इसे आप याद रखेंगे। न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में अगर बात करें तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना 15 जुलाई 2014 को की गई थी। ये पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, याद रखेंगे। इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में पड़ता है, जो कि फ्रेंड्स ये ब्रिस्क में जितने भी यानी कि जो B R I C S BRICS जो देश है फ्रेंड्स, इन्हीं के द्वारा ये इस बैंक का जो कि उद्घाटन सॉरी स्थापना किया गया, ये कह सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने 100 साल पुराना शिवलिंग मिला? यानी फ्रेंड्स भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को 100 साल पुराना एक शिवलिंग मिला है, तो ये किस देश में मिला है? तो right answer option number D, यानी फ्रेंड्स वियतनाम में मिला है। ठीक है फ्रेंड्स, हाल ही में जो ए एस आई है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को बलुआ पत्थर से बना एक विशाल शिवलिंग खुदाई में मिला है। कहाँ पर? तो ये आपका मिला है वियतनाम। ठीक है, वियतनाम की राजधानी क्या होती है? जो कि हनोई होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ट्राइफेड के सहयोग से किस राज्य ने वन धन स्कीम कोविड नाइन्टीन के बाद सबक पर वेबिनार आयोजन किया है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी फ्रेंड्स राजस्थान। ठीक है, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं राजस्थान से रिलेटेड जो कि हाल ही में काफ़ी फेमस था, जैसे फ्रेंड्स सुपोषित माँ अभियान राजस्थान के कोटा में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के द्वारा ये लॉन्च किया था, यानी कि कुपोषण मुक्त भारत बनाने के लिए। ये चीज़ आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और अगर एक चीज़ मैं आपको और बताऊं कि हाल ही में राजस्थान दिवस मनाया गया था, आप मुझे नीचे कमेंट्स करके बताइएगा कि राजस्थान दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आपको राजस्थान से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूं, जैसे कि राजस्थान की राजधानी जयपुर होता है, ये आप सभी को पता है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स कि राजस्थान का जो जयपुर शहर है इसको हाल ही में विश्व विरासत सूची में भी शामिल किया गया था, ये चीज़ आपको पता होगा। इसका गठन 1 नवंबर 1956 को किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, इसके वर्तमान में यहाँ की अगर बात करें कि राज्यपाल कौन है, तो कलराज मिश्रा यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल है। सीएम अशोक गहलोत। लोकसभा में सीटों की संख्या 25 दी गई है, राज्यसभा में सीटों की संख्या 10 दी गई है।
तो इतने सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रखने हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आप लोग को आज की वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करके हमें मोटिवेट करें और इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलते रहे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.